नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सभी बिल्कुल स्वस्थ एवं मस्त होंगे। आज के इस वीडियो में बात कर रहा हूं आप सभी से बहुत ही बड़ी अपडेट की, बहुत ही बड़ी खबर की। दोस्तों यहां पे रसिया की 50 परसेंट ट्रूप्स अटैक पोजीशन पे आ चुकी है। यूएस के प्रेसिडेंट की तरफ से कह दिया गया भैया बहुत बड़ा इंजाम भुगतना पड़ेगा। लंदन के तरफ से बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे क्या न्यूक्लियर युद्ध शुरू होने वाला है और क्या आप देखने वाले हैं crypto मार्केट की अब तक की सबसे बड़ी क्रैश, अब तक की सबसे बड़ी डंप आई है, पूरी जानकारी देते हैं। इन सब बातों से पैनिक होने की कोई जरूरत नहीं है, हम हैं आपके साथ। और दोस्तों आज से और अभी से एक टेलीग्राम ग्रुप में फुल्ली अपडेटेड एनालिसिस के साथ साथ पल पल की खबरें पहुंचने पहुंचेगी। जरूर से हमारे वीआईपी एक्सक्लूसिव टेलीग्राम ग्रुप को नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके ज्वाइन कर ले, क्योंकि हम जानते हैं दोस्तों आप कितने मुश्किल से अपने एक रुपए बनाते हैं और आपके एक रुपए का भी नुकसान होने नहीं देंगे। कोशिश करेंगे पूरी तरह से आपको अपडेटेड रखें। दोस्तों यहाँ पे जो खबर निकल के आ रही है रसिया यूक्रेन के क्राइसिस के तरफ से, उसे अगर हम न्यूज़ चैनल पे देखें तो भैया इस तरीके से पोर्ट्रे किया जा रहा है जिससे लोग काफ़ी ज़्यादा पैनिक हो सकते हैं। बट यहाँ पे अगर हम दूसरी खबरों को देखें जो कि प्रैक्टिकली निकल के आ रही है तो उससे उस बात, उससे कुछ बात आपको क्लियरिटी देखने को मिलेगी, कुछ बात पे पूरी की पूरी क्लियरिटी मिलेगी दोस्तों। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम देखें तो बहुत सारी बड़ी अपडेट्स भी निकल के आ चुकी है। आइए पल पल की अपडेट को देख ले दोस्तों, क्या खबर है और मार्केट पर इसके क्या असर पड़ सकते हैं। सबसे पहले अगर देखें Russia Ukraine crisis live update, Russia hit sea and land based target as a part of strategic nuclear exercise. दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो भैया यहाँ पे न्यूक्लियर एक्सरसाइज चल रही है रसिया की, तो क्या न्यूक्लियर हमला हो सकता है? तो मैं इसे कहता हूं भैया बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर इस समय ये दुनिया न्यूक्लियर वार में उलझ जाती है तो भैया स्टॉक मार्केट क्या और दोस्तों crypto मार्केट क्या, यहाँ पे सभी के सभी सबसे बड़ी क्रैश होंगे और बहुत बड़ी डंप होगी, क्योंकि दोस्तों न्यूक्लियर वार एक बहुत ही खराब स्थिति होती है। तो चांसेस कितने हैं, मैं मानता हूं अभी न्यूक्लियर वार के chances point point zero one percent है दोस्तों, क्योंकि चांसेस बिल्कुल नहीं है, 99% चांसेस है कि न्यूक्लियर वार नहीं होगा, इसलिए टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। अब आ जाते हैं बेसिकली अपडेट किया। देखिए अगर छोटी सी भी वर्ल्ड अराउंड कहीं भी कोई बड़ी कंट्री अगर वॉर में इन्वॉल्व होती है तो उससे दोस्तों बहुत बड़ा हिट इंपैक्ट होता है स्टॉक मार्केट में और अब crypto मार्केट में भी शायद से आपको ये इंपैक्ट देखने को मिल जाए, क्योंकि Russia backed Ukraine separatist called for full mobilisation. दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो भैया छोड़ने की बात की गई है। मोबिलाइजेशन का मतलब होता है छोड़वाना, मतलब अपने कंट्रीमेंट्स को कहना, अपने लोगों को कहना भैया अब आप इस जगह को छोड़ दीजिए, क्योंकि टेंशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रही है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो भैया यहाँ पे बताया जा रहा है प्रैक्टिकली कि भैया वहाँ जो यूक्रेन में रसिया के मतलब बैक्ड सेपरेटिस्ट है वो कहना है भैया अपने लोगों से कि भैया अब यहाँ पे आप हट जाइए, कभी भी वॉर का मोर्चा खुल सकता है। तो दोस्तों एक तरीके से हम देखें तो भैया खबर धीरे धीरे पक्की होते जा रही है।
कि रसिया जो है वॉर में यूक्रेन के साथ इन्वॉल्व हो सकती है, लेकिन अभी भी मैं कहूँगा अभी सेल करने का बिल्कुल सही समय नहीं है। जैसे ही कुछ अपडेट होगी हो तो मैं टेलीग्राम ग्रुप में आपको बताऊंगा ही, और साथ ही साथ ये भी थोड़ा सा हिंट कर दूंगा कि भैया अब आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं मानता हूँ यहाँ पे सेलिंग करने का समय नहीं आया दोस्तों, क्योंकि ऐसा माहौल क्रिएट किया जाता है मार्केट को थोड़ा डंप करने के लिए। और बिटकॉइन और इथेरियम लगभग चार छः परसेंट नीचे आ चुके हैं, इथेरियम तेजी से नीचे आ रहा है, अल्टकॉइन की भी हालत खराब नजर आ रही है। और जैसे जैसे ये टेंशन बढ़ता जाएगा मार्केट और धीरे धीरे नीचे आ सकती है। बट यहाँ पे दोस्तों जब तक वार डिक्लेयर क्लियरली ना हो, मैं कहूंगा आप सभी से बिल्कुल भी अपने एसेट्स को सेल ना करें दोस्तों, क्योंकि कभी भी मार्केट पुश बैक ले सकती है, कभी भी मार्केट वहां पर अपने जोन में आ सकती है और कभी भी मार्केट ग्रीन हो सकती है। इसके अभी भी चांसेस बने हुए हैं और अभी तक ये चीज़ की क्लैरिटी नहीं आई कि वॉर होने वाला है। ये बात सच है दोस्तों, कमला हैरिस ने भी वार्निंग दे दिया है यूक्रेन को, सॉरी दोस्तों रशिया को, और यूएसए प्रेसिडेंट ने तो बहुत बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है ट्विटर के माध्यम से। उन्होंने कह दिया रशिया को कि आपको इस वार का, अगर आपने वार का मोर्चा खोल दिया तो इसका बहुत बड़ा इंजाम भुगतना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर हम देखें, अगर रशिया पे कोई भी सैंक्शंस लगाए जाते हैं, अगर रशिया के पे वॉर किया जाता है यूएसए की तरफ से, तो इससे स्टॉक मार्केट और crypto मार्केट पे बड़ा असर होगा। लेकिन मुझे नहीं लगता अभी यूएसए वॉर में इन्वॉल्व होगी दोस्तों, और यूएसए की अगर इन्वॉल्वमेंट नहीं रही वॉर पे तो इम्पैक्ट काफ़ी कम होगा। ये बात को भी आपको क्लियरली समझना है। तो अभी जितनी भी न्यूज़ निकल के आ रही है रशिया यूक्रेन को लेकर के, सभी पे अपनी नज़र बनाए रखें, कोई भी न्यूज़ ऐसा ना हो जो कि आपसे मिस हो जाए। क्योंकि दोस्तों अभी अभी अगर मैं आपको crypto मार्केट पे लेकर चलूँ तो मार्केट की हालत भी आपको पतली नजर आएगी दोस्तों। कॉइन मार्केट कैप पे चलिए दिखाता हूँ यहाँ पे मार्केट किस तरीके से इस अपडेट पर रिएक्ट करी। जहाँ की दोस्तों अगर हम सबसे पहले जाकर देखें crypto मार्केट को, तो भैया यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा भैया कॉइन मार्केट कैप पे कि crypto मार्केट बहुत तेजी से नीचे आ रही है दोस्तों। यहाँ पे बिटकॉइन को अगर हम देखें तो बिटकॉइन भी तेजी से नीचे आ रही है और साथ ही साथ सारे अल्ट कॉइन भी तेजी से नीचे खिसकते जा रहे हैं। बिटकॉइन ने चालीस हज़ार डॉलर के अपने मार्क को ब्रेक करा है और यहाँ पे अगर थर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर को भी ब्रेक करती है तो थर्टी सिक्स थाउजेंड से लेकर थर्टी फोर थाउजेंड तक बिटकॉइन ड्रॉप हो सकती है। इथेरियम को भी अगर हम देखें दोस्तों तो इथेरियम भी तेजी से नीचे आ रही है। इथेरियम भी आज लगभग छः परसेंट नीचे आ चुकी है। अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे नहीं पता कॉइन मार्केट कैप क्यों काम नहीं कर रहा है दोस्तों, लेकिन अगर हम जाके सीधे इथेरियम को सर्च में देखें तो ई भी देखिएगा दोस्तों तो छः परसेंट नीचे है, जो कि एक सिग्नल दे रही है भैया मार्केट यहाँ से और नीचे जा सकती है अगर न्यूज़ या फिर रिपोर्ट खराब आई तो। तो मुझे मैं ऐसा करता हूँ अब ज़्यादा रिपोर्ट खराब नहीं आना चाहिए। जो टेंशन चल रहे हैं वो देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो कंसर्न है। अगर यूक्रेन जाके सीधे सीधे नाटो में शामिल होता है तो रसिया जरूर से अटैक करेगा, क्योंकि रसिया ने ये बात क्लियरली कह दी है कि अगर यूक्रेन भाई तुम जाके नाटो में शामिल होगे तो मेरे लिए सिक्योरिटी रीजन है और रशिया जैसी कंट्री जो है सिक्योरिटी रीजंस को ताक पे नहीं रखेगी, वो अटैक कर देगी। लेकिन रशिया भी नहीं चाहती है वो वॉर में इन्वॉल्व हो, क्योंकि उसे भी बहुत सारे सैंक्शंस झेलने पड़ जाएंगे और साथ ही साथ दोस्तों पूरा वर्ल्ड इकोनॉमी बिगड़ जाएगा। तो अभी अगर हम देखें तो अपडेट्स हालांकि बहुत ख़राब आ रहे हैं, सिचुएशन दिन पर दिन वर्स होते जा रही है और रशिया जैसे जैसे अपनी ट्रूप्स की बिल्डअप बढ़ा रही है, अभी खबर निकल के आ रही है कि रशिया यूक्रेन के बॉर्डर के पास डेढ़ लाख ट्रुप्स जमा हो चुके हैं। कुछ दिन पहले खबर थी कि बैक हो रहे ट्रुप्स, लेकिन दोस्तों अब वो सारी खबर से हट करके बताया जा रहा है रशिया ने पूरी युद्ध की तैयारी कर ली है। वॉर ड्रिल्स चालू है। ड्रिल्स का मतलब होता है भैया ट्रेनिंग की वॉर्स में आपको कैसे रिएक्ट करना है, किस तरीके से वॉर लड़ना है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो भैया यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कमला कमला हैरिस ने भी एक बहुत ही बड़ी अपडेट दे दी है। और यहाँ पे अगर देखिए भैया मिसाइल लॉन्च तक की बात की जा रही है दोस्तों, न्यूक्लियर ड्रिल्स चलाया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो बहुत सारी टैंक्स को भी ला के रखा गया है यूक्रेन के बॉर्डर पे। तो ये सारे अपडेट्स जरूर से खराब है, बट फिर भी जब तक वॉर डिक्लेयर नहीं होता है तब तक अपने एसेट को पैनिक सेल बिल्कुल ना करें, क्योंकि दोस्तों ये सारे चीज़ें एक टाइम पे आकर एंड हो सकती है डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन से। और अगर ये सॉल्यूशन काम करेगा तो अभी अगर आप बेच देंगे तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। मैं ये जरूर से कहूँगा कि स्टॉप लॉस लगा लीजिए भैया छत्तीस हज़ार डॉलर के करीब, और छत्तीस हज़ार अगर ब्रेक होगा तो चौंतीस हज़ार पर फिर आपको सस्ते भाव पे मिल ही जाएगा। तो छत्तीस से सैंतीस हज़ार के बीच स्टॉप लॉस लगा कर रखिए, बाकी पैनिक सेलिंग करने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे ही जो भी अपडेट होगी मैं आप सभी को अपडेट करता रहूंगा। crypto मार्केट से दोस्तों देखिए इंपैक्ट क्या होगा। अभी उन्हीं इन्वेस्टर्स को मैं इन्वेस्ट करने को कहूंगा जो छः महीने के लिए अपने पैसे को रख सकते हैं या फिर साल भर के लिए रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर वॉर होगा तो छः महीने तक वॉर का इंपैक्ट होता है, लेकिन अगर वॉर नहीं हुआ तो मार्च में फरवरी एंड तक भी मार्केट पूरी पॉजिटिव हो जाएगी। और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ बिटकॉइन साठ हज़ार डॉलर टच कर लेगी। और इसलिए बार बार कह रहा हूँ डोंट पैनिक गाइस, जैसी भी न्यूज़ है बने रहिए, डट के रहिए और टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है, क्योंकि भैया हम आपके साथ हैं। पल पल की अपडेट पूरी स्ट्रैटेजी के साथ बताएंगे और भैया कम से कम नुकसान आपको हो इसी का कोशिश करेंगे और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रॉफिट बनाएं, इस पे दोस्तों पूरी अपडेट्स लेके आएंगे। बाकी दोस्तों आपको रशिया और यूक्रेन के इस युद्ध में जो होने वाली है दोस्तों आगे इन फ्यूचर हो सकती है, उसकी एनालिसिस कैसी लगी जरूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही साथ crypto मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रही है उस पर आपको क्या लग रहा है ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। फिर मैं लास्ट में यही कहूंगा कि पैनिक मत कीजिए दोस्तों, पैनिक सेलिंग करना बिल्कुल सही नहीं होता है। और अगर आप पैनिक सेलिंग करेंगे तो हो सकता है अगर ये युद्ध टल जाए तो आप भैया बाद में सोचेंगे मैंने क्यों सेल करा था। और मैं फिर से इसी के साथ वीडियो को एंड करना चाहूँगा। फिर मिलेंगे आप सभी से अपने अगले वीडियो में। Thank you very much for watching the video my dear friends.